नब नाइगा रोच बढ़ रहा है आपको पता है कितना बड़ा है यह कोई परक नहीं पड़ता है यह है कि रोज एक रुपीय आ ठंदी बढ़ी जाता है कम तो हो नीडा कम का पता इन लगता बड़ी मिलता है तो यह कहना जाएंगे कि रूद बढ़ रहे हैं गोवर्मेट को टोड़ा काट्रोल करना चीडिया है कि प्रणल कर दिया नुद करना तो वह कि इतनली तक्लीफ है अब माले लोग जाने क्या करना क्या करना में तो नौगरी बाले बंदा कहीं बेजना तो मैं पड़े हैं नहीं कोई डिकत मद एक दम जिल ना ही पड़ेगा n बढ़ दिकत नहीं बाई बरवा ददेश क्या कहेंगे करोना ने मार लिए पर पेटलोना कितना पईसा बढ़ा से तो रुपया होगे दिका है महमद पर्देश में पर्देश में राजस्तान के गंगा नगर में 103 प्रदेश में हम से क्या कहने से बाई मोधी से कहो हम थोड़ी कर दो सटाने उसक gent क्या कह enrolled कहें तो कृम क्रदंग यारा हाजए तो दिकत दॉसकति यह दिकत थोShe यहां नहीं पर बढ़ गया तो बंदा चिलाई सकता चिंखाही मार कंम होगा हुग पंसे आप हीोगा दिदेनीक जीवन का हिस्सा बनती जा बोलना बोलते हैं लोग लेकिन बोलने से कोई फायदा ही नहीं आगर हम भी बोलेंगे कि नहीं बराना है चलाना था बराना शलना ही पड़ेगा पने बढ़ गया क्या करेंगे वह दिक्षत होगा तो क्या कर नहीं पर रहे हैं दिख्कत तो है इनसान को यह बढ़ती हुई कीमतें पेट्रोल की आपके दैनिक जीवन का हिस्सा बन चुकी है लोड नहीं लेते इसका आपके आगर जब तक चिंदीगे तब तक चलाने के कोशिश कर नहां होते है गारी घर पर आएगा और क्या करेंगे साइकल चलाएंगे दाम बढ़ गया आपको पता है हाँ बढ़ गया है हाँ जी हाँ जी क्या कहना चाहिए हमें तOUGH कोई नहीं जीजो ख़िखत नहीं है ठीक हो रहा है घर Middleprint देश में बीते दो महीने से तकरीबं ग्यारा हुपे पेट्रोल के दाम बढ़ चूके हैं लेकिन आज 26 पैसे बढ़ने पर हमने कई लोगों से उनके रियक्सेंस जाने तो उनकी माने तो बहुत लोग परिशान दिखे लेकिन उनका कहना है यह अब उनके चलन का हिस्सा बन गया है जो रोज मर्रा की जिंदगी में शामिल है इससे उनको कोई तकलीफ नहीं है कुछ की माने त वो बेबश भी है लेकिन पेट्रोल भरवाना तो उनकी मजबूरी है